अगले कुछ दिनों के दोरान देश के कई इलाकों में बढ़ सकती है मौसम में हल चल नमस्कार मैं हूँ देवेंद्र त्रिपाथी और आप देख रहे हैं सकाइमेट वेदर रिपोर्ट जम्मो कश्मीर के पास बने पश्री विक्षोब का असर धीरे धीरे बढ़ने वाला है अगले 48 घंटों में जम्मो कश्मीर और हिमाचल प्रदेश में बारिश और बर्फबारी की गतिविधियां तीज हो जाएंगी खासकर एक नवंबर से इन राज्यों में अगले कुछ दिनों के लिए मौसम सक्रिय बना रहेगा उत्राखन में एक दो सानों पर ऐसी गतिविधियां संभावित हैं दूसरी तरफ राजधानी दिल्ली के साथ साथ नोईडा, गाजियाबाद, गुरुग्राम, फरीदाबाद और आजपास के भागों में मौसम का मिजाज जसका तस रहेगा जिसके चलते प्रदूशन का राक्षस आज भी आपकी सांसों पर आक्रमण करता रहेगा पंजाब, हरियाना, राजस्थान और उत्तर प्रदेश में भी मौसम के रुख में कोई परिवर्तन दिखाई नहीं दे रहा है अहमदाबाद, सूरत, मुंबई, पुने, इंदौर और भोपाल, सहित, गुजरात, मध्यप्रदेश और महारास्ट में दिन में गर्मी और रात में ठंडक का मौसम बना रहेगा उमस भी जारी रहेगी क्योंकि हवाएं पूरब की दिशा से आ रही है जिन में मौस्चर जादा है लेकिन बारिश की उमीद नहीं कर सकते दक्षन भारत में उत्तर पूरवी मौसून का इंतजार खत्म होता दिखाई दे रहा है आज से तमिलनाडू और केरल में बारिश की इंटेंसिटी धीरे धीरे बढ़ेगी इसके साथ ही एकले 48 गंटों में नौर्थीस मौसून सेट भी हो सकता है इसके बाद दक्षन भारत की राजियों में बारिश गेती विधियां और तीज हो जाएंगी बंगाल की खाड़ी पर बना लो प्रेशर सिस्टम नौर्थीस्ट डिरेक्शन में आगे निकल रहा है जिसके चलते ओडिशा में बारिश में कमी आएगी लेकिन कोलकाता सहित पस्चिम बंगाल के दक्षनी शहरों और पूरवोतर भारत की राजियों में तेज बारिश आज भी देखने को मिल सकती है ओडिशा के उतरी शहरों में हलकी वर्शा की संभावना है इसी तरह बिहार और जारकन पर चाय बादनों और पूरवी दिशा से आ रही नम हवाओं के बीच राची, जमशेदपूर, बांका, जमुई नवादा, भागलकूर, कटिहार और आसपास के कुछ शहरों में हलकी बारिश देखने को मिल सकती है स्कायमेट विदर रिपोर्ट में अभी के लिए इतना ही